बेटी को फीट कराने में देपिका की हालत हुई खराब वीडियो शेयर करके बोली मा ऐसा करे तो बॉलिवुड अक्रस देपिका पादुकॉर्ण हाली में मा बनी है देपिका ने एक नन्नी परी को जन दिया है जिसकी जला कभी तक फैंस ने नहीं देखी है रन्बिर और देपिका ने इस सोचल मेडिया पर एक पोस्ट शेयर करके पेरन्स बनने की गोड़ शेयर की थी और इसके बाद से याक्रस सोचल मेडिया पर अपने पोस्ट से बेटी की मज़ेदार हरकतों के बारे में बता रही है हाली में दिपिका ने एक नया वीडियो शेर किया जिसके जरीय उन्होंने बताया कि बेबी को फीट करवाने में उनकी हालत काफी जादा खराब हो जाती है दिपिका पादकोर ने अपने ओफिशल इंसेग्राम एकाउंट की एक स्टोरी पर वीडियो शेर किया है और इस वीडियो में दिपिका ने मा बनने के बाद बेबी को फीट करवाने का स्टोर्गल बताने की कोशिश की है वीडियो में एक लेडी खाने को लेकर इधर-दर भाग रही है वो खाने को देखती और अपना चेहरा घुमाने लगती है इतना ही नहीं वो एक निवाला खाती और फिर सो जाती है इस वीडियो के साथ एक्ट्रोस ने लिखा अगर हम बड़े भी इसी तरह खाना खाते समय करने लगते तो ये वीडियो सोशल मेडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है और फैन्स ने इस बात का अंदाजा एक मिनट में ही लगा लिया कि देपिका यहाँ पर अपने बेवी की बात कर रहे हैं बता दे कि देपिका पादकोर्ण और रणवीर सिंग 8 सितंबर को पेरंट्स बने थे दोनों ने सोशल मेडिया पर एक प्यार भरा पोस किया था और देपिका अपनी बेटी को 15 सितंबर को घर लेकर पहुंची थी देपिका और रणवीर सिंग बेवी होनी के बाद सिर्फी एक बार ही पेपराजीस की कैमरा में कैद हुए दोनों को हॉस्पिटल की बाहर स्पॉर्ट किया गया था जिसके बाद से ही देपिका और रणवीर अपना सारा टाइम अपनी ननी बेबी के साथ स्पेंड कर रहे हैं वोग फ्रेंट की बात करें तो देपिका पादगों रोहिच शेटी की सिंग हम अगेन में रज़र आएंगी जिसमें वो एक पुलिस ओफिसर का रोल निभाने वाली है